तो आप इस बिजनिस से एक घंटे के इंदर पंदरा सो रूपे की इंकम कर सकते हैं आज के टाइम में बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में या बिजनिस चल रहा है बारत की 135 करोड की जनता को इस प्रोड़क की जरूरत है दोस्तो इस प्रोड़क के बारे में आपको यूटूब चैनल है गूगल के ऊपर ही इसके अलवा भारत के बड़े बड़े जो न्यूज चैनल है उनके उपर भी इसके बेनिफिट्स के बारे में बताया जा रहा है और हर बंदे को सला दी जा रहे हैं कि हर विक्ति इस प्रोड़क को यूज करें और काफी लोग मोके पी चोका मारके इस बिजनिस को सुरू कर रहे हैं और अच्छा खासा मुनाफ़ा गर बैटे कमा रहे हैं क्योंकि दोस्तो डिमांड इसकी इतनी ज़ादा है कि आप बनाते बनाते ठक जाओगे अगर आपके आसपास की एरिया में पता चलेगा कि आप इस प्रोड़क को मैनिफेक्टर करते हैं तो हर बंदा आप इस प्रोड़क खरीदेगा और आपके बनने से पहले ही आपकी डि दिखा देता हूं जिससे आपको थोड़ा सा यकीन हो जाएगा कि सच में ये न्यू चैनल के उपर भी इस प्रोड़क की डिमांड बहुत ज़्यादा हो रही है और बड़े-बड़े डॉक्टर्स भी इसके बारे में बता रहे हैं कि इस प्रोड़क का यूज करें तो पहले ह कि धिन मोलेठी के कि बारे में कहा जाता है कि ये अशाधिया गुण का खजान और इसकी खूपियां क्या है और खाने का तरीका क्या है पहुंचाइप लेकिन खाने का सही तरीका है आप हमें बताइए कि ओशदी हमारे लिए यह जो मुलेठी है हो कितनी फाइदे मनद दोकी मुलेठी के कई तरह से आप यूज कर सकते हैं, गले के लिए जैसे आपने बोला गले में खरासे तो मुलेठी की छोट छोट लकड़ी के टुकड़े आते हैं, और चुछते रही है गले में डालके तो गले में उसका रस जाएगा तो आराम करेगा अगर आपको अस्तमा वगरा है खांसी ये सूखी खांसी विशे शुरूप से तो मुलेठी का पाउडर ले लिजिए और उसको आप या तो गुंगुने पानी के साथ ये सेहद में मिला के चाट लीजिए से चाई पीते हैं उसकी तरह से आप पिए तो अगनी भी आपकी ठीक रहेगी और इसके अतरिक्त जो है मुलेठी को रात को अगर पानी में भेगो दें आप और सुबह एक मोटे कपड़े में से छान लें तो मुलेठी का जो पानी है वो आँखें धोएंगे आप उससे तो मुलेठी मिला के पेस्ट बना लिजिए और उसको चालों पर थोड़ा लेप कर लिजिए तो उससे आपके चालों में भी आराम आएगा इसी प्रकार से तवचा के अगर कहीं खुजली खारिशे वहां भी इसका घी में अनारियल तेल में लेप बना करके लगाया जा सकता है तो बहुत सारे गुण है मुलेठी इजिली अवेलेबल है आपको हमारे हाँ पर पाउडर फॉर्म में भी मिल जाएगी जीवा में उसको मंगाईए और उसका परियोग करिए दॉक्टर चोहान थैंक्यू वेरी मच्च आज जूस से जुड़ी है इतनी इंपॉर्टेंट आपने बाते बताई हूं मीद करते हैं कि दर्शक अब इन बातों का ध्यान भी रखेंगे किसी भी पंसारी की सौफ में मिल जाएगी इसको खलकुत्री से आपको बारीक मुलायम होने तब फूट लेना है ताकि जब आप इसे ग्राइंडर में पीचें तो आपका ग्राइंडर खराब ना हो और यह इजिली आपकी महीन पिस जाए रिखिए खलकुत्री से फूटने के बाद इसमें जो इसकी महीन जो पिस जाएगी तो यह आपको किसी भी काढ़े के काम और इसके साथ ही आप इसे सहथ के साथ हार्मोन इंबैलेंस के लिए आप इसे खा सकते हैं देखिए जो यह पिसने के बाद कुछ इस प्रकाश्य आपको दिखाई दे रही है जब आप इसको ठान लेंगे तो यह एकदम बारीक हो जाएगी और अब आपको इसका जबरदस तरीका बताने वाला हो कि यह प्रोड़क्ट आप आसा नीचे मार्केट के अंदर कैसे सहल कर सकते हैं आपके पास में एक मिनट पी यह प्रोड़क्ट नहीं रुकने वाला है उसका बैस तरीका में आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हो देखी दोस्तों सबसे पहले तो हमें इस बिजनिस को सुरू करने के लिए इस प्रोड़क्ट को मार्केट से खरीदना होता है जो कि आप 75 रुपए किलोग्राम के साब से आप इंडिया मार्ट की वेबसाइट से इ आप में मैकसिमम एक हजार रुपए केजे के साब से सेल करना है क्योंकि दोस्तों सभी लोग जानते हैं सभी लोग अबर इसकी प्राइस चेर करते हैं तो ओलाइन चैट पर उनको 850 रुपए पर केजे दिखाता है तो इस वज़ए से अगर आप उन्हें एक हजार इसको हम मातर 500 रुपए पर केजे के असाब से सेल करेंगे दूस्तों 500 रुपए पर केजे के साब से भी अगर हम किसी को सेल करते हैं इस प्रोड़क को बना करके इसका पाउडर बना करके तब भी हमें कम से कम 400 रुपए का प्रोफिट इस बिजनेस से एक केजे के ऊपर हो क्योंकि इसकी जो प्राइस मार्केट में आप सभी ने देख लिए होगी स्क्रीन सोट के अंदर भी आपने देखा होगा जो कि ऑल्लाइन शैट में अगर ट्राइब करते हैं तो वहाँ पर भी हमें बिजनिस आडिया दोस्तों अगर आप इसे कर लेंगे तो 101% आप इसे बिलकुल भी गाटा नहीं खाएंगे क्योंकि दोस्तों इस बिजनिस को आप मालतर 2-3,000 रुपए में स्टार्ट कर सकते हैं इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा इंवेस्टमेंट करने की जरत नहीं पढ़ने वाली है तीसरी चीज़ दोस्तों इस बिजनिस को सुरू करने के लिए आपके पास में जेस्टी और आपके पास फूड लाइसे होना अनिवारी है अगर इनके बिना आप इस पड़क को मार्केट में सेल लिंक कर सकते हैं क्योंकि दोस्तों मैं आपको सभी वीडि आपके चाइन हैं रिटेलिंग और हम चाइन में सेल कर सकते हैं तो ऐसे सेट धासे हम इसे कुछ सब्सक्राइब 3 कर सकते हैं ऐसे कमां सकते हैं दिए कर सकते हैं हम आपकी पूरी हम करेंगे इस बिजनेस को आगए बढ़ाने में झाल झाल